जहां इस्राइल हमास के बीच सीस फायर वारता बेहत नाजुक पलों से गुजर रही है वहीं दोनों के बीच गाजा में तीकी जंग भी लगातार जारी है इन सब के बीच बीच बीते 18 गस 2024 को इस्राइली राजदानी तेल अवी फिर से बड़े दमाके से दैल उठी इस ब्लास्ट में एक शक्स की जान चली गई जबकि दूसरा शक्स गायल हो गया इस्राइल के सबसे महफूस शेहर में हुए इस दमाके से पूरे इस्राइल में हड़कम मच गया इस्राइली पूलीस और सेना ने तुरंद मोर्चा संभालते हुए चान बीन और तलाशी शुरू कर दी खास बात है कि ये दमाका ऐसे वक्त हुआ जब अमेरिकी विदेश मंतरी गाजा यूद के बाद नोवी बार इस्राइल पहुँचे हाला कि अब तेल अवीव पर हुए दमाके की जिम्मेदारी ले ली गई है हमास की मिलिटरी विंग अल कसम ब्रिगेट और फिलिस्तिनी स्लामिक जिहाद अंदोलन की मिलिटरी विंग अलकुदस ब्रिगेट ने 18 अगस 2024 को तेल अवीव में शहीद उपरेशन की जिम्मेदारी ली दोनों गुटों ने अपने जोइन स्टेट्मेंट में बताया कि 1948 के कबजे वाले फिलिस्तिनी लाकों में शहादत अभियान तब तक सबसे आगे रहेंगे जब तक इस्राइल के नरसंहार नागरीकों का विस्थापपन और हतियाय जारी रहेंगी फिलिस्तिनी परतिरोत की ओर से सालों से इस तरह के शहीदी अभियानों को अंजाम तक नहीं पुचाया जा रहा था खास बात है कि दोनों परतिरोत गुटों का हालिया ब्यान 31 जुलाई को हमास नेता इसमाईल हानिया की हतिया के बाद आया है हाला कि इरान में हानिया की हतिया के एरोपो को ना तो इस्राइल ने कभी माना और ना ही इंकार किया है इस्राइली मीडिया की और से शेर किये गए वीडियो फुटेज में कतित हमलावर को विस्फोर्ट से ठीक पहले एक बड़ा बैक पहने हुए सड़क पर चलते हो दिखाया गया है सरकार के परवक्ता डैविड मैंसर ने कहा कि एक शक्स विस्फोर्ट को से बरा बैक ले जा रहा था लेकिन विस्फोर्टक को घनी अबादी ले जाने से पहले इसमें विस्फोर्ट हो गया बता दे कि धमा का इतना जबर्दस था कि इससे जुड़ा एक CCDV भी सामने आया है जिसमें ब्लास्ट होते हुए कई लोग डर जाते हैं और बशने के लिए इदर उदर भागते चिलाते दिखते हैं बता दे कि हमास का खुलासा इस्राइली पुलीस और शिन बेंट के ब्यानों के बाद सामने आया है जिसमें कहा गया था कि तेल अविव में विस्वोट फिलिस्तिनी परतिरोत की और से किया गया एक हमला था जिसमें एक विसफोटक उपकरण से विसफोट किया गया था इस्राइली मीडिया टाइमस ओफ इस्राइल के मुताबिक शिन्बेट अभी भी उस परतिरोध से नानी की पैचान करने की कोशिश कर रहा था जिसने ओपरेशन को अंजाम दिया था इस्राइली कान अख़वार ने दावा किया की ओपरेटिव वेस्ट बैंक के नबलस से था जबकि इंटेल टाइमस ने इस्राइली चिंताओं की सूचना दी की की फाइटर अपने दम पर काम नहीं कर रहा था इस बीच येडियेट अहरनोत ने कहा कि इस्राइल को वेस्ट बैंक के यूद में बदलने का डर सताने लगा है हमास मजबूत हमलों को अंजाम देने के लिए दस्यों ब्रिगेट की भरती और फंडिंग कर रहा है साथ ही विस्फोटक उपकरणों का इस्तमाल और रोकेट बनाने की कोशिश कर रहा है हमास के हमले में तेल अवीव में एक शक्तिशाली विस्फोट के दोरान एक शक्स की जान चली गई थी इस्राइली अधिकारियों ने पुष्टी की की विस्फोट ट्रक पर रखे विस्फोटक उपकरण के कारण हुआ था ये घटना जो शेहर के एक व्यस्त इलाके में हुई जिसने पुलिस को बड़ी जाच के लिए जोड डाला है जो हमले के पीछे संबावित मकसद की तलाश कर रहा है